हमारी पूजा बाने जी है वो बहुत जल्द good news देने वाली है असल लाइफ में लेकिन इसके बावजूद वो अपने काम पर लगी हुई है जहां working moms जो होती है और working to be moms वो अपनी सेहत का ध्यान खूब रखती है तो किस तरहां पूजा जो है सीरियल के सेट पर अपना routine कायम है और यही नहीं कैसे बाकी को साज उनका ध्यान दखते हैं आईए आज आपको दिखाते है किसी भी लड़की के लिए ये बहुत बड़ा सोभागे होता है जब वो मा बनती है अब पूजा बैनर जी बहुत जल्दी मम्मी बनने वाली है इसके बावजूद वो सेट पर हर दिन आती है शूटिंग करती है और आपको बता दे कि पूजा का ख्याल सेट पर बहुत रखा जाता है हमने सोचा कि क्यों नब पूजा से एक मुलाकात की ज जाए और देखे कि सेट पर वो पूरा दिन कैसे बिताती है ते सुबह उठते ही सबसे पहले में गुलकंद लेती हूं गुलकंद से अच्छली प्रेगनेंसी में लॉडव फीमेल गो थूरू लॉडव बैड आसिडिटी गुलकंद से असिडिटी नहीं होती आपको पूरे प्रेगनेंसी में मेरी बॉड़ी के साब से मुझे पानी पहले पीने के लिए मना किया है वान से वीक अप तो इसलिए सबसे पहले एक चमच गुलकंद उसके बाद पानी उसके बाद एक आपल दो खजूर और दो अंजीर और एक आवला तो यह सुबह का रहता है अब कहते है ना कि जब प्रेगनेंट होते हैं तो खाने की क्रेविंग बहुत होती है यह खाना है वो खाना है अब पूजा के साथ ऐसा तो कुछ होता नहीं है लेकिन हाँ पूजा को आइसक्रीम बहुत पसंद है सब एक ही सवाल पुछते है किस चीज की क्रेविंग हो रही है मैं सब को कहती हूं कि मैं जैसी थी मैं बिल्कुल वैसी हूं मैं जो खाना खाया करती थी मैं बिल्कुल वही खाना खा रही हूं बस अभी I make sure कि हर एक मील में मेरे पास मतला मेरे खाने में प्रोटीन हो जो मेर तो यह भी मैं सेट में ही रखती हूँ और जो चीज में हमेश अपने साथ रखती हूँ वो है यह यह अच्छली प्रेगनेंसी बॉटल है पूजा आराम से सेट पर आती है एकड़ इत्मिनान के साथ सीन पूरा करती है और उसके बाद घर जाती है वैसे आपको बता दे कि जब पूजा को पता चला था कि वो मम्मी बनने वाली है तब उन्होंने फैसला लिया था कि आगे वो काम नहीं करेंगी लेकिन जब उनके घरवालों ने और सेट पर उनके को एक्टरस ने कहा के काम करना तो जरूरी है यह काम करते करते आपको पता ही नहीं चलेगा कि नौ महने कैसे बीद गए और आज पूजा खुद मानती हैं कि उनका काम करने का फैसला एकदम सही था में इनले काफי डिफिकल रहा और मुझे रोज सेट पर लगता था कि यहाद मैं गलती कररे हूं कि सेट पर नहीं आना चाहिए और काफी तैम मैं हताश हो जाती थी मुझे लगता था कि छोड़ देना चाहिए मैंने इनको भी बताया था कि मैं छोड़ दूँगी, मैंने इनको भी बताया था कि मैं छोड़ रियो करके but that is when I'll say my family members, my friends, specifically my mother-in-law, my mother and my husband ये तीनो जन ने सबसे जादा मुझे बिठा बिठा के समझाया है कि आपकी इच्छा है, आपकी किस्मत है कि आप काम कर सकते हो ए दूसरा कि आपको डॉक्टर ने भी बोला है कि आप अचीतर से काम कर सकते हो और तीसरा आपको सामने वाला काम देने के लिए भी तयार है आप पूजा ने जिन जिन बातों को कहा है, जैसा जैसा वो करता है अगर दूसरी प्रेगनेंट औरते भी ये देख रही होंगी तो वो भी अपने दिन चर्या में कुछ रुटीन ऐसा ही बनाएंगी हिमोंबे से निहा सावन्त के साथ एबीपी न्यूज रिपॉर्ट आपको रखे आगे